हाय एवरीवन, आज मैं आपको बहुत ही आसान और सुंदर सा बॉर्डर डिज़ाइन बुनना बताऊंगी, जिसके लिए आपको 12 प्लस 3 यानी 12 प्लस 3 के मल्टीपल में फंदे कास्ट ऑन करने होंगे। तो यहाँ मैंने लिए हैं टोटल 27 फंदे और रो वन हम राइट साइड से बुनना शुरू करेंगे और इस रो में हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे और अब हम यहाँ से अपना रिपीटेशन स्टार्ट करेंगे। तो एक फंदा और हम सीधा बनाएंगे। अब हमें नेक्स्ट चार फंदे उल्टे बनाने हैं। यहाँ हमें जाली भी डालनी है, तो जाली डालने के लिए हम ऊन को इस तरीके से आगे की तरफ घुमा के लाएंगे और चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। अब नेक्स्ट तीन फंदे को हम उल्टे बुनते हुए एक साथ घटाएंगे, फिर चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। अब यहाँ पे हमें जाली डालना है और नेक्स्ट फंदा सीधा बनाना है, तो उन हम अपनी तरफ ही रखेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। अब देखिए इसमें पहला फंदा छोड़ करके हमें यहीं से अपना रिपीटेशन दोबारा स्टार्ट करना है और इस जाली वाले फंदे तक हमें दोबारा रिपीट करनी है। तो यही हम बारह फंदे को रिपीट करेंगे, यानी पहला फंदा छोड़ करके जो नेक्स्ट फंदा और ये जाली वाले फंदे तक हम रिपीट करेंगे। तो अभी हम ऊन को फिर से आगे की तरफ इस तरीके से घुमा के लाएंगे और अब हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। अब नेक्स्ट तीन फंदे जो हम उल्टे बुनते हुए घटाएंगे, फिर चार फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। अब ऊन हम अपनी तरफ ही रखेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे और लास्ट का जो फंदा इसे भी हम सीधा ही बनाएंगे। तो देखिए ये रो हमारी कंप्लीट हो गई। इस रो में हमें यही बारह फंदे को रिपीट करते जाना है और इस डिज़ाइन में पहला फंदा और लास्ट का जो फंदा है वो हमारा एज स्टिच है। तो पहले रो में हमें पहले दो फंदे सीधे बनाने हैं, फिर जाली डालनी है, चार फंदे उल्टे, तीन फंदे घटाएंगे, फिर हम चार फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे और इसी तरीके से बनाते हुए हम इस पूरी लाइन को बुन करके कंप्लीट कर लेंगे। अब हम रॉन्ग साइड रो टू में आ गए हैं, तो इस रो में हम सभी फंदे उल्टे बुनेंगे। जो जाली वाला फंदा है उसे भी हमें उल्टे बनाते हुए इस पूरी लाइन को बुन करके कंप्लीट कर लेना है। और हाँ, अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लग रही है और निटिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली कोई वीडियोज आप मिस ना करें।
तो देखिए रो टू भी मैंने सारे फंदे को उल्टे बनाते हुए कंप्लीट कर ली है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे कंटिन्यू बनाने के लिए यही टू रोज़ यानी यही दो लाइन को रिपीट करते जाना है। और शुरुआत में सिर्फ टू लाइंस बनाने के बाद ये डिज़ाइन बिल्कुल भी पता नहीं चलता, लेकिन जैसे जैसे हम इसे रिपीट करते जाएंगे तो ये जो डिज़ाइन है कुछ इस तरीके से बन के आएगा। आप देख सकते हैं बनने के बाद काफ़ी सुंदर और अट्रैक्टिव लगता है। तो आप इस डिज़ाइन को बच्चों के स्वेटर, कार्डिगन, जैकेट, शॉल या स्कार्फ या इस तरह के कई सारे प्रोजेक्ट में आप इसे एज ए बॉर्डर डाल सकते हैं, या आप चाहें तो ऑल ओवर प्रोजेक्ट में भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। और इसे मैंने यहाँ टू कलर्स में बनाई, यानी चार लाइन हमने पहले कलर से बनाई, फिर चार लाइन दूसरे कलर से, और कलर जो हमें उल्टे साइड में ही चेंज करना है, यानी रो फोर्थ में हमने जो है कलर चेंज करनी है। तो ये जो डिज़ाइन है आपका इस तरीके से आगे आगे बनते जाएगा।